Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं लेके आई हूँ क्रिस्पी टेस्टी मज़ेदार नाश्ते की रेसिपी। बहुत ही कम सामान और बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाती है, सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने गैस को ऑन करके कढ़ाई चढ़ा ली है। अब हम इसमें दो चम्मच के करीब तेल डालेंगे। तो ये देखिए तेल गर्म हो गया। तो अब हम इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा डालेंगे और कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। गैस को स्लो रखें। अब हम क्या करेंगे, इसमें पानी डालेंगे। तो यहाँ पे इसमें मैं डेढ़ कटोरी के करीब पानी डाल रही हूँ। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। तो इसे हल्का सा मिला लेंगे और हम इसमें उबाल आने के लिए रख देंगे। गैस को भी मीडियम कर दें। तो देख सकते हैं इसमें उबाल आ गया है। तो अब हम क्या करेंगे, एक कटोरी चावल का आटा लेंगे और इसे अच्छे से मिलाएंगे। तो एक से दो मिनट तक इसे चलाते रहे जब तक कि ये डो के फॉर्म में ना आ जाए। तो चावल का आटा बहुत ही जल्दी पानी को सोख कर लेती है। तो देख सकते हैं ये डो के फॉर्म में आ गई है। अब हम क्या करेंगे, गैस को स्लो कर देंगे और हम इसमें कुछ सब्जियां ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमने बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी लिया है। अब हम इसमें ग्रेट किया हुआ गाजर डालेंगे। तो यहाँ पे हमने एक गाजर ले लिया है। थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे। आप इसमें मनपसंद सब्जियां ऐड कर सकते हैं या आपके पास जो हो वो आप डालें। तो अब हम इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। तो यहाँ पे हमने दो मिर्च लिया है। मिर्च आप अपने हिसाब से रखिए जैसा आपको तीखा पसंद हो। तो अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे हमने आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है। अब हम इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो सारी सब्जियों को चावल के आटे में अच्छे से मिक्स कर लें और इसे स्लो आंच पे ही एक से दो मिनट के लिए पका लीजिए ताकि सब्जियां सॉफ्ट हो जाए। तो देख सकते हैं हमने इसे दो मिनट के लिए पका लिया। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो बहुत ही ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे, इतना ठंडा करेंगे कि हम इसे हाथों से टच कर सके। अब हम हाथों में हल्का सा तेल लगाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें अगर लम्स भी हो ना तो वो निकल जाए। तो इसे अच्छे से हाथों से मसल के इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अब हम दूसरी प्लेट लेंगे और इसमें हम ब्रेड क्रम्स डालेंगे। तो यहाँ पे हमने दो ब्रेड को मिक्सर ग्राइंडर में पीस लिया है, तो इसे दरदरा सा ही पीसे। अब हम इसमें थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे और इसे मिक्स कर लेते हैं।
अब हम क्या करेंगे, हाथों में हल्का सा तेल लगाएँगे और हम थोड़ी सी टिक्की तोड़ेंगे और इसे दोनों हाथों से अच्छे से गोल करते हुए हम टिक्की बनाएँगे। तो इसे आप थोड़ा छोटा थोड़ा बड़ा अपने हिसाब से बना सकते हैं या फिर आप इसमें कोई भी मनपसंद शेप दे सकते हैं। अब हम इसे ब्रेड में डीप करेंगे। तो इसे अच्छे से डीप कीजिए और इसे प्लेट में रख देते हैं। तो इसी तरह से हमें सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लेना है। तो इसे हाथों में हल्का सा तेल लगा के इसे हम टिक्की की तरह सारे नाश्ते को बना लेंगे और इसे अच्छे से ब्रेड क्रम्स में डीप करेंगे और प्लेट में रखेंगे। तो आप इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही क्रिस्पी लगेगा खाने में। तो देख सकते हैं हमने बहुत सारे नाश्ते बना के तैयार कर लिया। तो अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे हमने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। गैस को मीडियम रखें और मीडियम आंच पर हम इसे फ्राई करेंगे और एक एक करके नाश्ते को तेल में डालेंगे। तो तेल में एक बार में जितना आए उतना नाश्ता डालें और इसे दो से तीन मिनट के लिए फ्राई होने दें एक साइड से। तो ये देखिए हमने दो से तीन मिनट के लिए एक साइड से फ्राई कर लिया है। तो इसे हम पलट देंगे। तो एक एक करके सारे नाश्ते को पलट दीजिए और दूसरी साइड से भी हमें ऐसी दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करेंगे। तो इसे एक से दो बार ऐसी पलट पलट के हमें फ्राई करना है ताकि ये अंदर तक पक जाए। तेज आंच पे फ्राई ना करें, नहीं तो जल जाएगा। तो देख सकते हैं नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है। तो इसे हम निकाल लेते हैं। तो सारे नाश्ते को हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं देखने में ये कितना टेस्टी लग रहा है। तो खाने में ये कितना टेस्टी लगेगा। और बचे हुए नाश्ते को हमें ऐसे फ्राई कर लेना है दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक। तो देख सकते हैं गर्मा गर्म नाश्ता बनके तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। बच्चे या बड़े सबको पसंद आएगा। तो अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करना ना भूलें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।